हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Nippon India power and infra fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Nippon India power and infra fund direct growth पिछले एक महीने, छह महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है। आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप अभी इसमें कुछ करते हैं तो आने वाले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसकी एक महीने के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं। तो एक महीने में जो रिटर्न दिया है वो छह पॉइंट एक एक परसेंट का रिटर्न दिया है। छह महीने में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो छह महीने में उनचालीस पॉइंट दो आठ परसेंट का रिटर्न है। एक साल में रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एक साल में तिहत्तर पॉइंट तीन एक परसेंट का रिटर्न दिया है। तीन साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में छत्तीस पॉइंट आठ आठ परसेंट का रिटर्न दिया है। पाँच साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में उनतीस पॉइंट दो तीन परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एनुअल रिटर्न है सोलह पॉइंट एक नौ परसेंट का। ये तो अभी हम लोगों ने सबसे पहले देखा इसका रिटर्न। अब हम लोग इसका कुछ बेसिक नॉलेज को देखते हैं। तो आज के डेट में इसका एक एनबी का प्राइस है तीन सौ बीस रुपया तेईस पैसा। मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप इसमें एक सौ रुपया लगा सकते हैं। ये three star rating mutual fund है। इसका जो फंड साइज है वो है अड़तीस सौ चौरासी करोड़ का। अब बात करते हैं, मान लीजिए आप इस म्यूचुअल फंड में पाँच हजार रुपया पर मंथ एसआईपी किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। तो एक साल की बात कर लेते हैं, एक साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता साठ हजार रुपया, आपको मिलता है बिरासी हजार चार सौ बिरासी रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता तीन लाख पच्चीस हजार एक सौ सैंतीस रुपया। पाँच साल की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता सात लाख इकतीस हजार तीन सौ पैंसठ रुपया। अगर बात करें इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया जमा लमसम किए होते तो आपका एक साल में जो आपको रिटर्न मिलता एक लाख का वो मिलता एक लाख तिहत्तर हजार तीन सौ दस रुपया। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख छप्पन हजार चार सौ साठ रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख साठ हजार चार सौ सत्ताईस रुपया होता। अब इसके अंदर होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 42 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन की बात करते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड जो कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, एनटीपीसी लिमिटेड जो एनर्जी के क्षेत्र पे है, अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड जो कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, बॉश लिमिटेड जो ऑटोमोबाइल के क्षेत्र पे है, कैनस टेक्नोलॉजी इंडिया लिमिटेड जो कैपिटल गुड्स के अंदर है, भारती एयरटेल लिमिटेड जो कम्युनिकेशन के क्षेत्र पे है, Container corporation of India limited जो सर्विस के क्षेत्र पे है, सायन डीएलएम लिमिटेड जो कैपिटल गुड्स के अंदर है और इंड्यूस टावर लिमिटेड जो कम्युनिकेशन के क्षेत्र में है। अब इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझे तो इक्विटी पे है चौरानवे पॉइंट दो परसेंट और कैश पे है पाँच पॉइंट आठ परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो कैपिटल गुड्स के अंदर है 26.8, एनर्जी पे 25.1, कंस्ट्रक्शन पे 22.6, अदर्स पे 12.2, कम्युनिकेशन 7 और ऑटोमोबाइल्स 6.2 परसेंट। अब इसका पीई रेशियो की बात करते हैं तो इसका पीई रेशियो है बत्तीस पॉइंट एक छः और पीबी रेशियो है चार पॉइंट तीन तीन। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करते हैं, यदि आप लमसम करना चाहते हैं फर्स्ट टाइम में तो मिनिमम लमसम आप पाँच हज़ार का लगा सकते हैं। सेकंड टाइम यदि आप करना चाहते हैं तो एक हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं। मिनिमम एसआईपी अमाउंट सौ रुपया का सेट किया गया है। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं तो एक साल का जो फंड रिटर्न है वो तिहत्तर पॉइंट तीन का है, तीन साल में छत्तीस पॉइंट नौ का है, पाँच साल में उनतीस पॉइंट दो का है, एनुअल सोलह पॉइंट दो का है। वहीं इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में संतावन पॉइंट छः रहता है, तीन साल में तीस पॉइंट सात रहता है, पाँच साल में पच्चीस पॉइंट छः रहता है, एनुअल डाटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें तो एक साल में दो नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में चार नंबर पे रैंक करता है और पाँच साल में भी ये पाँच नंबर पे रैंक करता है। अब इसके आसपास यदि सिमिलर फंड्स देखें हम लोग तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है वो है quant infrastructure fund direct growth, Kotak infrastructure and economic reform fund direct growth, SBI combustion opportunity fund direct growth, SBI health care opportunity fund direct plan growth, Sundaram financial service opportunity fund direct growth. इसकी एक्सपेंसिव रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंसिव रेशियो है 1.25 परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, यदि आप एक महीने के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ पैसा निकालते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टाम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग इसकी fund house and investment objects को देखते हैं तो Nippon India mutual fund total assist के बेस पे इंडिया पे छः नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 30 जून उन्नीस सौ पंचानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख तेईस हजार एक सौ ग्यारह करोड़ का। हम लोग बात करते हैं Nippon India power and infra fund जो है एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 30 जून उन्नीस सौ पंचानवे को। संजय दोसाई जो है अभी करंट फंड मैनेजर है Nippon India power and infra fund direct growth का। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख तेईस हजार एक सौ बारह करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी तीन सौ बीस रुपया तेईस पैसा है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Nippon India power and infra fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।